हेलो, नमस्कार, किसान साथिओ, मेरा नाम दल बीर है, और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है, और आज मैं आप के लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लें कर आया हूं, इस वीड गुवार की खेती के लिए उप्यू कुछ में कौन सा है गुवार की खेती के लिए फसल सका पनाना क्यों जुरूरी है गुवार की खेती के लिए कौन सा बीज का चुनाओ करे कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमे है किस तरह में बीज का उप्चार करना है और इसके लिए में इसमें केट प्रबंदन और रोग प्रबंदन भी बहुत जुरूरी है, इसके एगेड़ है हम इसके कटाई करते हैं, अब हम बात करते हैं कि इसके बज़ाए के समय कौन-कौन से साथाने रखे जिसके 20 गाँड़ गॉंग धो पतिसरत हो जिससे कि हमें कम खते वा कम समय में ज्यादा से ज्यादा वसल की पैदावार पराब्τα हो जिससे कि हमें अच्छे इनकम पराब्द हो इस वीडियो को अन्त तक जुरूर देखे चलो चली ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं अर्थ सुसक इलाकों में होती है यह गरम ओसम की फसल है जिसे बादजरे के साथ मिला कर बोया जा सकता है इसे अरी सब्जी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है कुछ जगों पर इसे एरेचारे के रूम में भी प्रियों करते है इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसान सलाना लाखोर रूपए की कमाई कर सकती है इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान, हरियाना, उत्तर, पदेश, एंपिवा, महाराष्टर के कुछ इस्षों में की जाती है महाराष्टर में लगवग 9.1.6 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पफफ़वों को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तो दारूप पफ़वों की दूद देने की समता में वर्द्धी होती है गवार से गौन का निर्मान भी किया जाता है ग्वार्गम का प्योग अनेक उत्पादों में होता है ग्वार्फली से स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दाल थासूप बनाने में भी क्या जाता है ग्रामिन चेतरों में यह एक काफी लोग फिडिया फसल है हेलो, नमस्कार मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेकनिकल फार्मिंग है आज मैं आपको सक्ति वर्दक X6 की वराइटी के बारे में कुछ विशेशता है बताता हूँ यह रफन टप राइटी यह कम-पानी और ज्यदापानी में दोनों में अच्छी पैदावार देती है इसकी पैकट की किमत 400 रुपा की आस पास होता है इसकी पैदावार सबसे अच्छी होता है यह गवार बिलकुल पाइट होता है इसकी पुआई अरियानावा राजस्तान में सबसे ज़्यादा की जाती है एक एंकड के लिए 3-4 किलो बीज प्रियापत रहता है इसकी विज़ाई मद्यमवल की मिट्टी में की जाती है इस वराइटे में किसी भी प्रवड़कार की कोई बिमारी नहीं आती है यह वराइटी बहुत पुराणी वराइटी है इसकी पैदावार भी अच्छी यत्ति है अगर आपको यह वीडियो पसंदा है इस वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट वो इंडियन टेक्निकल फार्मिंग को सब्सक्राइब करे धन्यावाद नमबर 3 मिट्टी की जांच पीज की मात्रा, नमबर 10 पिज्जाई या फसल की बुआई, नमबर 11 फसल की बुआई थता ऐसी सिच्छेत्रों में, नमबर 12 खर्पतवार की रोगताम, नमबर 13 तिस तिन के बाद निराई या वूडाई, नमबर 14 तिस तिन बाद शिच्छाई, नमबर 15 अजल का परबंद नमबर 16 कीट वा रोगा परबंदन, नमबर 16 इंसेक्टिस साइड वा टोनिक का स्परी, नमबर 17 कटाई फिर कडाई फिर पंडारन, ये मुक्के सावधानिया है जो में गवार की फसल में रखनी चाहिए, गवार की खेती के लिए उप्यूकत समय, गवार की खेती खरीब औ खोड़ा उप्यूकत समय है, जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं, देरी से बुआई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रबाव पड़ता है, वर्षा रितुक की फसल की बुआई के लिए जून वा जुलाई उप्यूकत समय है, वर्षा दारी छेतरों में जुलाई म आम ये वर्षा आग्मन के समय ही गवार की पुआई कर देने चाहिए, बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां प्लूफद होती है, मई मैने में हम अगेत्ती वराइटी बाजून जुलाई में हम 75 वराइटी या फिर हम समय के उनुशार ही वराइटी का चुनाव करत हैं, अगर पहले उस खेत में सर्सों की विजाई की थी, तो सर्सों के फनों को रोटोवेटर की साथ से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे, ताकि सर्सों के फनों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई, फिर आप हैरों की साथ से दो तीन बार अच्छी की एक-दो बार अची तरह से जूताइब करदे या फिर आफ क्अशी छायता से एक गहरी जूताइब करदे अगर खेत नहरी है तुछ ऐसकर लेजर लेवलवर की सायता से संतल करदे ताकि खार कि फीच चाहि अच्छी तरकिक करकी वह जाई है ये मिटी की जांट सब से पहले अपने की अपने केट की लिए उगाई जासकती है जैसे केहू, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, गन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टे की जांच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टे का पियेच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज-कौन सोपतिस्त हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा ले अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपिम जादा हो सकता है और बीज-कौन के समय यह एक समस्या बन जाता है है अगर पाने का पीपें पीपेंब एक जार से कम हैं तो यह अशहा की फुछ हो जाता है अगर पानी का पूम के पानी के करना चाहिए किवर्वार की फसल चीन होती है अगर शीचाय के लिए जुर्थ पड़े तो मैं नहीरी पानी काहिए इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्यारी हुए गुबर की खाथ अगर आप खेत में गुबर की खाथ का इस्तिमाल करते हैं तो आठ से दस टॉल डी एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है गुबर की खाथ जमिन में अच्छी तरह भी खायकर जमिन को सुम्तल कर देना चाहिए गुबर के लिए एक जुताई में प्रयापत रहता है जिसमें मर्दा नमी सरंक्सित रहे जुलाई जून के दिवतियों पकवाड़े में ही करने चाहिए इस प्रकाश त्यार खेट में खर्पतवार कम पनपते हैं गुबर पसल के लिए जलवाईू गुबर एक सुका सहन करने वाली गरम जलवाईू की पसल है यह उन्च शेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित गुबर साथ 30 से 40 सेंटीमेटर तक होती हो बिजों के अंकूर्ण वाई जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 सेंटीमेटर के निचे ताब मान उप्यूकत होता है गुआर एक परकास से विदन से फसल है अताइस फसल में फूल वय फलियों का निवान के वर खरीब के मौसम में ही होता है अताइदिक बारिस वर्साथ वर ठंड़ को या सैननी कर पाती है जिन शेतरों में अताइदिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाईगी सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गुआर की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गुआर एक उसन कटे बंदिया फचल है जो अठारा से तीस डिग्री सलस्टिस के उसा तामाल मरपकती है ख्रेब की गरम और आदर जलवाईयों के कांड़ पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है शर्दी के मौसमें इन फचलों के तिलाब दैग नहीं होती है या फचल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फचल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की सतह साड़े साथ से आठ की बीच है तो फचल अच्छी तरह से विक्षित होती है जिसे फचल पत्ति या फचल चकर फचल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फचलों को लगातार अदल बदल कर वोना ही फचल चकर कराता है फसल चकर का मुद्अ कहो देश्या किसी भी तरह के पोद्धा के लिए भूमे में मुझूद पौसक दुकरों के इस मुड़ाप से भूमे की बहुतिक और जविक सित्ति बैशान बनाया रखना होता है लगातार फसल चक्र अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परिशानियों से छुटकारा मिलता है फसल चक्र का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी बुम्मी से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके पनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है जबकि एक ही फसल को लगाता रुगानी से किसान भाईयों को फसल की कम उपज मिलती है और एक ही फसल को खेत में लगाता लगाने से मिट्टी में बीजनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके कारण बुमी में विशेले गुण आ जाते है, बुमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर बुमी पहें पाई जाने वारी चोटी प्योंकि मित्र कीट नश्ट हो जाते है और बुमी दीरे दीरे बंजरू रूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के बनाने से बुमी की उरुख सकती बनी रहती है फसल चक्कर के बनाने से बुमी में अमलिया और सारी गुण पोसकततों और जविक पदार्तों की मातरा संतुलित रहती है फसल चकर के बनाने से फसल में कई तरह का किटो और बीज़नित रोग नहीं लगती है इसके बनाने से फसलों में पैदावार दिकमातरा में पराप्त होती है जिसके गुण na बुटा भी अच्छी बाई जाती है बूमी में फसल चकर बनाने से रसाइनिक उरोग कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते है जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है फसल चकर बनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़ाइसे किसान भाय दो वरा रशल्दौ और वहने वेला वरा कर्ची भी कम हो जाता है फाल्चकर दोरान फ़ली वारी फुसलों के बोने पर खेत में नाइट्रोजन की पूर्ति बनी रहती है फचल चक्र अपनाने से खेत में कमी देखनें को मिलती है क्योंकि फचल करके दुरान अधिक गुड़ाय वाले फचलों को बोने पर खेत में खर्बधार नष्ट हो जाते हैं अधिक पुशंद तक तो गरण करने वारी फसलों की खेती के बाद खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराई में जाते हैं उन फसलों के बाद जिन फसलों की जड़े कम गराई में जाते हैं उने उगाना चीए आज फसलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसल को जुरूर उगाना चीए देख गुडाई वाली फसलों के बाद कम गुडाई की जूर्ट वाली फसलों को उगाना चीए देख सिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम सिचाई वाली जूर्ट की फसलों को उगाना चीए अधिक और लेने वाली फसलों के बाद जिन फसलों की ऊर्भ की का पिकम आव सकता हती है उन्हें उगाना चीए इस प्रकार हमें फसल चकर अपनाना चीए भीज का चुनाओ हमे एक ऐसी वरैटी का चुनाओ करना होता है जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका बाव भी अच्छा हो क्योंकि एक बड़ी एक क्वालिटी का बीजी हमें का अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है बेज की उनत किसमे गवार की उनत किसमे बजार में गवार की कई उनत किसमे देखने को मिल जाती है जिने चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है उनत किसमे इस प्रकार है दानों के लिए उनत किसमे अजजी 365, अजजी 563, 220 हमीज पॉसा मोस मी एरे चार ata के लिए पॉप्यों की जाती है बुंदेलगुआर 3-गुhr-karann ती गुवर ाट when और आप पैदावार के ल्जुम से health करके अज़िए अगर आप हुप्यों करते हो TWD अगर आप फलियों के लिए उप्योग करते हो तो अर्यू फलियों वाली उन्यू प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 तैंकट वीज की चूटि होती है इसके इलावा आप रेचारे के लिए फसल का उपयोग करना चाहते है तो सोडा से सतरा किलो पीज परतियंक कड की जूरत होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्टिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट वार जिवान रोत की जूरत होती है सबसे पहले हम अफाई यार यानि सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं कि फंगिस साइड को उप्चार करने का मुख्य उद्ष्य दिमक यह सी रोकथाम के लिए जाता है और या जो खेत में जुआनों की संक्या बढ़ जाई जिसे की एक अच्छी फ़सल पराप्त हो गुआर फ़सल में खादे हो उरुरक गुआर दलानी फ़सल होने के का नाइट्रोजन की कुछा परती वातावरन की नाइट्रोजन को जोड़ों में उपसित पांट और एकतरत की लिए जा के समय खेत में डाल देनी चाहिए इसके तरित गुआर की विजाई को भुआई से पहले राइजवियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी विबार डाइसोग्राम गुड के गोल में 15 किलोग्राम भी उसको पचारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दयाक रहता ह खेत की तेहरी के समय पांच टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्ष में एक बार अवस्य प्रयोग से पहले मिट्टी की जांस करवा लेने चाहिए गुड के बोई की विद्धी अधिक पैदावार के लिए गुड की बोई हमेशा पंक्तियों में करें बोई हलके कुंडों में अथा सीड्र की साहिता से करें कूडों में पुदों की जुडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग्रित होता है जिससे पैदावार अधिक मलती है और फसल की देखवाल करने में भी असानी रहती है गुवार के बुवाई पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45 से 50 सेंटीमेटर तदा पुद्दी से पुद्दी की दूरी 10 से 15 सेंटीमेटर करने चीए घराई 4 से 5 सेंटीमेटर पर करने चीए बुवाई के समा भूमियों में प्रियापत मातरा में नम्यों होने चीए जिससे बीज का जमाव शिग्रहवा प्रियापत मादरा में होशके अगर आपने नेरी छत्र में विजाई की है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खर्पतवार नेंतर के लिए पेंडा में लिथियां 33% EC का 50-500 मिलिमेटर को 500 लेटर पानी में मिला कर इसका छुटकाओ कर दे जिसे की केद में खर्पतवार नहीं होगे खर्पतवार नियंतर गवार के फसलों को खर्पतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समानी पसल भवाई के 15-20 दिन बाद की तरह के खर्पतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद्दूब गास परूँक है बाद खर्पतवार उगने के बाद हमें उसकी निराय या गुडाय आप से कर देनी चाहिए निराय यह गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करने हैं तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर कित में पानी का बढ़ाव ज्यादा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का प्रबंदन करना चीए क्योंकि गवार की फचलों में ज्यादा पानी की जूट नहीं होती हैं गवार की फसल में कीट वा रोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बोई से पहले अंतिम जुताई के समय केत में कुलून फोस एक पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर 20 से 25 किलो परती एकटेर की दर से भूमी में मिला रहने चाहिए बोने के समय बीज को कलोरिफाइस के टना सकी 2 मिली लेटर मातरा से 50 किलोग्राम बीज की दर से प्चायर कर बोना चाहिए नमबर 2 कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके निंटन के लिए खेत के आस पास पाई रहने चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाइल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पते से चुन की 20 से 25 किलोग्राम आतरा पत्तियक डर की दर से बुरुकने चाहिए मोईला या किट पोदक के कमल बागों का रश्चुक्स पर फसलो को आनी पुंचाते है इसके नियंतरन पानी के लिए ट्राइजोफोस या मेला थ्यान की एक लिटर मातर को पानी में गोल बनाकर पत्तियक डर से चुटकाओ करना चाहिए एक्ट्रियर बलाइट यागवार की बहुत आनिकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के का उगाना चाहिए बिज को दो ग्राम से ट्रेप्टो साइकलिन से पर्ति किलो बीज की दर से उपचारित करकर बोना चाहिए छाचिया इस रोग के कांड पोद्य के उपर सपेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतर नहितू 25 किलो ग्राम गंदक ज जलती है इस बिमारी के कांड पोद्य अचानक मर जाते है इस बिमारी की रोग हुआई के 30-40 दिनों बात खेत में फुटाओ बढ़वार फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानो फिक्स वा कल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चाहिए इस रोग थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का आसा टाप जैसे दुवाई यह का चटकाओ करना चाहिए अन्य के टवा रोग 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 थाम के लिए आप अपने अस्दिक की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बाद जैसे ही या फसल की हए कटाई शुरू है इसके बाद हम इसकी Te Asserschu कि लेना चाहिए इसके बाद हमें इसकी कटाइक कर लेने चिए कडाइक्डै करने के बाद हमें इस पसल का बंढान कर दूना चाहिए अगर आपको यह में एरबीत पसंद आए तो श्यूढ या ओंडीयो को ज्यादा प्रणिया वाद प्रणिया वाद प्रणिया वाद